नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Parag Tailors चैनल पर। दोस्तों, जैसे कि मैंने कल कहा था ना कि अब लगातार कटिंग के वीडियो आने वाले हैं, तो आज से कटिंग के वीडियो स्टार्ट हो चुके हैं। आज पहला ही मैं जो वीडियो बना रहा हूं katori blouse cutting का बनाने वाला हूं और इसके बाद में लगातार वीडियो आने वाले हैं। तो चैनल पर अगर पहली बार है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बहुत सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों देखिए, आज जो blouse ki cutting होगी उसके लिए मेरे पास इतने सारे blouse है, सभी सिल्क साड़ी के महंगे महंगे blouse है और मैं आपको इस blouse पर आज कटिंग बताऊंगा और इसकी डिजाइन वाला वीडियो भी आएगा और इसकी पूरी फुल स्टिचिंग का वीडियो भी आएगा। तो लगातार हमारे चैनल के साथ बने रहना। कटिंग कैसे होती है, स्टिचिंग कैसे होती है, डिजाइन कैसे बनाई जाती है, सभी चीज़ आपको यहाँ पर सीखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों देख लिए, हमको इतने सारे blouse cutting करना है। इसके लिए जो मेजरमेंट है ना, यहाँ पर देखिए ये मेजरमेंट दिख रहा है, इस मेजरमेंट के हिसाब से हम कटिंग करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये हम blouse cutting करेंगे, इसी पर डिजाइन बनाएंगे। तो इसको पहले साइड में रखते हैं। जैसे कि हमारी ये जो नई वाली कटिंग है ना, ये कभी भी कपड़े पर डायरेक्ट नहीं होती है। इसको हमको पहले फर्मा काटना पड़ता है, फर्मे के बाद में इसकी कटिंग होती है। और आपने यहाँ जो बाजू में मेजरमेंट देख रहे हैं, इसी मेजरमेंट से पूरी कटिंग होगी। तो पूरा वीडियो देख लेना, ध्यान से देख लेना, कहीं पर भी स्किप मत करना। अभी देखिए यहाँ पर सबसे पहले चेस्ट है इसका 37 और अपर चेस्ट है इसका 35, दोनों के बीच में गैप 2 इंच का आया है। यहाँ पे 2 इंच का आधा होगा एक एक इंच, तो 1 इंच आया यहाँ पर इस तरह से, और इसमें हम प्लस करेंगे आधा इंच, ठीक है, 0.50, तो ये कितना हो जाएगा, 1.5 इंच। नीचे आप कभी भी जब blouse ki cutting स्टार्ट करेंगे, अगर अपर चेस्ट चेस्ट में 2 इंच का फर्क है तो यहाँ पर 1.5 इंच नीचे बढ़ा देंगे। तो देखिए यहाँ पर 1.5 इंच नीचे बढ़ा दिया है। आधा इंच यहाँ पर हमको सिलाई मार्जिन देना है हुकाई पट्टी के लिए, क्योंकि सामने हुक है और ये फ्रंट की कटिंग हो रही है। तो ये आधा इंच का यहाँ पर भी आपको निशान लगा लेना है। अभी देखिए ये आधा इंच का निशान लग गया है। अब आपको क्या करना है, blouse की लेंथ 14 इंच है तो 1 इंच सिलाई मार्जिन मिलाकर 15 इंच हो जाएगी, ठीक है। और अगर आपका शोल्डर 14 इंच, 14.5 इंच है तो यहाँ पर सवा इंच का शोल्डर स्लोप ले लीजिए। और ये सवा इंच का शोल्डर स्लोप जो रहेगा ना, 34 से लेकर 42 तक कंपलसरी है, यहाँ पर सवा इंच नीचे उतारना है।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर सवा इंच का शोल्डर स्लोप दे दिया है। अभी यहाँ मेजरमेंट करेंगे हम, हमारा शोल्डर कितना है, चौदह इंच है, तो चौदह इंच यहाँ पर है, इसको आधा करेंगे तो कितना आएगा, सात इंच। पूरा सात इंच यहाँ पर रख लेंगे, ठीक है। और सिलाई मार्जिन हम आपको मालूम है ना, हमेशा साथ में ऐड कर लेते हैं, तो यहाँ पर आधा इंच की सिलाई मार्जिन जो दबाव के लिए होगी। और अगर चौंतीस से बयालीस तक का आपका चेस्ट है तो आप यहाँ पर पौने तीन इंच रखकर निशान लगा लेंगे डायरेक्ट, और यहाँ से यहाँ शोल्डर स्लोप मिलाएंगे। ध्यान रखेंगे शोल्डर स्लोप यहाँ से मार्जिन जहाँ पर है वहाँ तक मिलाना है, यहाँ से ऊपर से हमको यहाँ से निकालना है armhole का राउंड, ठीक है। हमारी कटिंग में armhole का राउंड बहुत मेन रहता है और उसको पूरा ध्यान से निकालना होता है। तो ये चौंतीस से बयालीस तक के अंदर क्या आपको उपयोग करना है वो बताने वाला हूँ। पहले यहाँ से हम क्या करेंगे, बस्ट की लंबाई निकालेंगे। देखिए सैंतीस इंच का चेस्ट है यानी थर्टी सेवन इंच, इसका वन फोर करेंगे तो नाइन पॉइंट टू फाइव आएगा और प्लस कर देंगे एक इंच तो कितना हो जाएगा, टेन पॉइंट टू फाइव। अगर आपने कस्टमर का बस्ट की लंबाई मेजरमेंट नहीं की है तो इस नाप से आप कटिंग कर सकते हैं, और अगर कस्टमर का बस्ट लेंथ आपने लिया हुआ है तो आप उस हिसाब से भी कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर कितना आएगा हमारे पास, टेन पॉइंट टू फाइव। ये मैंने टेन पॉइंट टू फाइव पर एक मार्क लगा दिया। देखिए बस्ट की दूरी, लंबाई तो हमने निकाल ली, अभी दूरी कितनी रखना है, यहाँ पर दूरी रखना है हमको सैंतीस इंच का दसवां भाग, तो तीन पॉइंट सेवन आएगा, ठीक है। तो तीन पॉइंट सेवन यहाँ रख देंगे हम, ठीक है। ये क्लियर समझ में आ गया आपको। अब हमको क्या करना है, इस मार्क को सीधा लगा लेना है। तो इसके लिए हम यहाँ पर रखेंगे स्केल को ऐसे सीधे, ये देखिए ऐसा यहाँ पर अगर हम सीधा मिला लेंगे तो हमारा मार्क भी सीधा आ जाएगा। ये देखिए ये आपको मार्क दिख रहा है। अभी हमको क्या करना है, यहाँ पर फ्रंट और बैक का जो डिफरेंस रहता है ना वो निकालना है। फ्रंट और बैक में दो इंच का हम डिफरेंस रखेंगे। कैसे रखेंगे, क्या रखेंगे, चलिए यहाँ देख लेते हैं। सबसे पहले थर्टी सेवन हमारा चेस्ट है और यहाँ पर अगर हमने कस्टमर का बॉडी मेजरमेंट लिया है तो दो इंच की लूजिंग प्लस करना है, याद रखना। और ये एक इंच से दो इंच की लूजिंग क्यों प्लस की हुई है, आगे आने वाले वीडियो में बॉडी मेजरमेंट लेना सिखाऊंगा आपको, वहां पर बताऊंगा कि कैसे दो इंच और कैसे एक इंच आता है। तो दो इंच की लूजिंग प्लस करेंगे यहाँ पर।
और यहाँ पर जब हम फ्रंट कटिंग करेंगे तो दो इंच प्लस करना पड़ता है, ठीक है, ध्यान रखना, फ्रंट में दो इंच प्लस होगा और बैक में दो इंच माइनस होगा। पहले इसका गणित लगाते हैं, सैंतीस, दो उनचालीस, चालीस, इकतालीस, यहाँ पर आया हमारे पास तैयार इकतालीस इंच। ठीक है दोस्तों, इकतालीस को हमको क्या करना है, चार से डिवाइड करना है, यानी वन फोर से, तो यह आएगा हमारे पास ten point two five. Ten point two five का हमारा फ्रंट बनेगा। अब यहाँ पर मेजर करना है बैक, तो बैक में क्या चीज़ जोड़ना पड़ती है, दो, जैसे देखिए थर्टी सेवन और दो लूजिंग का कितना हो गया थर्टी नाइन, यहाँ पर मैं थर्टी नाइन रखूँगा। इसको माइनस करना है दो इंच, जैसे फ्रंट में हमने प्लस किया था ना दो इंच, तो माइनस करेंगे दो इंच, तो ये कितना आ जाएगा थर्टी सेवन, थर्टी सेवन का वन फोर होता है नाइन पॉइंट टू फाइव, तो बैक कटिंग होगा हमारा नाइन पॉइंट टू फाइव का, फ्रंट कटिंग होगा हमारा टेन पॉइंट टू फाइव का। इस फर्क से क्या होता है, जो चेस्ट में हमारा जो उभार आना चाहिए, डॉट की लेंथ आना चाहिए, डॉट की चौड़ाई कितनी आना चाहिए, ये सब चीज़ परफेक्ट आ जाती है। इस हिसाब से कटिंग आप करिए। और किसी भी लेडीज़ का देखिए फ्रंट ज़्यादा रहता है, बैक कम रहता है। अभी यहाँ पर हम 10.25 रखेंगे, नीचे भी हम 10.25 रखेंगे और यहाँ पर देखिए शोल्डर के यहाँ पर भी हम 10.25 रखेंगे ऐसे। और देखिए जब भी आप 34 से 42 कटिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर आधा इंच माइनस कर दीजिए हमेशा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ से लेकर जो अंदर हमारा मेन शोल्डर था ना, वहाँ पर कितना इंच आ रहा है, पौने तीन इंच आ रहा है, ठीक है। अभी इसका जो armhole है सत्रह इंच का है, तो पौने तीन इंच कहाँ है, यहाँ पर। इसको यहाँ रखना है, कहाँ पर रखना है, जो शोल्डर स्लोप का नीचे वाला निशान है वहाँ पर ये रख लिया। अभी यहाँ से हमको सत्रह इंच का armhole चाहिए तो साढ़े आठ पर निशान लगाएंगे, यहाँ पर भी साढ़े आठ पर निशान लगाएंगे, यहाँ पर भी साढ़े आठ पर निशान लगाएंगे और इसको सीधा कर लेंगे। अभी देखिए ये निशान हमारा आ चुका है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर ये जो निशान है ना हमारा सवा दस वाला, यहाँ पर भी लाएंगे हम टेन पॉइंट टू फाइव पर। और ये जो मार्क है ये वाला देखिए, इसको और इसको मिला करके सीधा निशान लगा लेना है ऐसे।
और यहाँ से थोड़ा दूर कर कर डेढ़ इंच की मार्जिन, ये मार्जिन अपनी डेढ़ इंच की कंपलसरी है सभी blouse में, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर यहाँ देखना है हमारा, यहाँ पर हमारा अपर चेस्ट 35 है, फुल चेस्ट 37 है। तो हमको यहाँ पर दो इंच माइनस करना है। कैसे करना है, क्योंकि जो भी अपर चेस्ट होता है यहीं से माइनस होता है, बैग में से माइनस नहीं होगा। बैग में सवा नौ आया है, सवा नौ ही रहने वाला है। तो एक इंच कैसे माइनस करना है चलिए बताता हूँ, क्योंकि दो इंच हो गए यहाँ पर गैप और इसमें एक एक, ये एक एक क्यों हुआ, एक ये पल्ले में एक दूसरे पल्ले में, तो एक इंच हमको यहाँ से कम करना है। पहले देखिए यहाँ पर मार्क लगाइए, कितना आ रहा है, साढ़े सात में आधा पॉइंट कम है। यहाँ पर भी रखेंगे साढ़े सात इंच और देखिए यहाँ से अंदर लगाइए सवा इंच का मार्क। ये देखिए सवा इंच मैंने इसको अंदर कर दिया है। ध्यान रखना है यहाँ पर सवा इंच अंदर करना है, इस निशान को यहाँ मिलाना है और देखिए इसको कंटिन्यू कर देना है। ये कर दिया मैंने कंटिन्यू। अब क्या करेंगे हम, एक मार्क यहाँ लगाएंगे। देखिए ऐसे रखिए, एक मार्क यहाँ लगा लीजिए। ये हमारा डॉट होगा जो कि माइनस होगा। Katori blouse में डॉट को माइनस करना है। यहाँ पर रखेंगे हम एक इंच का निशान लगाएंगे, अपर चेस्ट में एक इंच कम करना है। तो देखिए यहाँ से लेकर यहाँ मिलाइए और ये हमारा माइनस वाला डॉट लग चुका है। अब यहाँ पर से हमारा अपर चेस्ट एक इंच ऑटोमेटिक एक तरफ से कम होगा तो दो इंच दोनों तरफ से कम हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपने देख लिया, ये ये माइनस करने के बाद में हम इस armhole को नीचे उतारेंगे। वैसे तो मैं आपको बता दूं जितना यहाँ पर आया है एक इंच, उतना ही आपको यहाँ पर उतरना है एक इंच, ठीक है। लेकिन मैं आपको सही तरीके से उतरना सिखा दूंगा ताकि आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगी कि कैसे इसको उतारा जाता है। अभी आप क्या कीजिए, यहाँ से अगर deep neck बना रहे हैं आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो यहाँ पर पॉइंट सेवन फाइव का डॉट लगाना है। अभी देखिए ऐसे देख लेंगे हम, ऐसे रखकर तो ये पॉइंट सेवन फाइव आपका डॉट का निशान आ जाएगा। तो इसको यहाँ मिला दीजिए। जब आपका दो इंच अपर चेस्ट और चेस्ट में गैप है तो आपने यहीं से कम कर दिया, तो यहाँ पर एक आप आधा इंच का डॉट लगाइए और ये लगा लीजिए। बहुत ही सुंदर इसकी फिटिंग आती है blouse की।
ये देखिए क्लियर हो गया। अब आपको क्या करना है, नीचे वाला डॉट, नीचे वाला डॉट, नीचे वाला डॉट आपको ऐसे लगाना है और यहाँ पर क्या लिखना है, हमारा फुल चेस्ट कितना है, थर्टी सेवन, थर्टी सेवन भागित बारह, एक और ये दो, ठीक है। यहाँ बराबर करेंगे तो कितना आएगा, यह आएगा हमारे पास तीन इंच और थोड़ा सा ऊपर है ना, माइनस है बस वन से भी ऊपर है, तो इसको तीन इंच और एक पॉइंट रख लेते हैं अपन डायरेक्ट। ये देखिए ऐसे, ये तीन इंच एक पॉइंट का हम यहाँ पर डॉट का निशान लगाएंगे, यहाँ पर रखेंगे ऐसे, और पौने चार हमने रखा तो नीचे भी पौने चार इंच पर मार्क लगा लीजिए। ये देखिए ऐसे मार्क लगा लीजिए यहाँ पर नीचे तक, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर डॉट कितना आएगा, क्या आएगा, चलिए बताता हूँ आपको। यहाँ रखेंगे हम पहले ऐसे, और अगर हमने यहाँ पर आधा इंच का डॉट भरना है तो यहाँ पर से पाव इंच पहले ही कम कर दीजिए, ऐसे रख लीजिए, पॉइंट टू फाइव यहाँ पर कम कर लीजिए डॉट के लिए, चौड़ाई के लिए। ये यहाँ पर लगभग दस इंच आएगा। कमर कितनी है कस्टमर की, कमर है thirty one point five zero, तो हम इसको बत्तीस इंच मान लेते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर देखेंगे कितना आ रहा है, पौने दो में एक पॉइंट ज़्यादा, तो यहाँ पर दो इंच का हम डॉट लगाएंगे, एक इंच इधर, एक इंच इधर, ठीक है। तो ये दो इंच का जो डॉट है हमारा, इसको मार्क कर लीजिए। ये मैंने मार्क कर लिया है। इस डॉट को मैं यहाँ पर लगा दूंगा ऐसे। ये हमारी कटोरी का डॉट बन जाएगा। हम इसमें नीचे कुछ प्लस नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर भी हम सिलाई मार्जिन देंगे और क्रॉस पट्टी में भी सिलाई मार्जिन देंगे एक्स्ट्रा। अभी देखिए ये मैंने एक मार्क पूरा कर लिया है। यहाँ से ऐसे रखेंगे अपन, कितना आ रहा है पौने तीन, इसको यहाँ रखेंगे, ये कितना आ गया, जो भी सेंटर आएगा उसको मिला लेना है। अभी यहाँ से ये आधा इंच नीचे बढ़ा दीजिए, ऐसे कर कर ये हो गया। और यहाँ से ये देखिए ऐसे जो भी अपने पास आ रहा है उसका आधा करिए। पर आधा इंच का डॉट भरा है तो उसका यहाँ आधा इंच नीचे उतार दिया, यहाँ से यहाँ का जो भी गैप आया हमारे डॉट का उसका आधा कर लिया, ये हो जाएगी मेरी क्रॉस पट्टी, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए हमको क्या करना है, ये जो मार्क है ना यहाँ पर से यहाँ मिला देना है ऐसे। अभी इधर क्या है, राउंड देना है हमको, तो हम यहाँ से मिलाएंगे ऐसे, और जहां भी हमारा राउंड फिक्स हो जाएगा वहां पर क्रॉस पट्टी का निशान लगा देंगे, ठीक है। अभी यहां तक आप क्लियर समझ गए होंगे। और देखिए यहां से नीचे, यहां से नीचे आप ऐसे सीधा निशान लगाइए, यहाँ से नीचे भी आप एक सीधा निशान लगाइए। ये हो गया मेरा क्रॉस पट्टी में जो दबाव आएगा ना बीच में, उसको कटिंग करने के लिए निशान। ये मेरा ऊपर जाएगा, यहाँ से इतना हम क्रॉस पट्टी को तिरछी रख लेंगे। और अगर आपको क्रॉस पट्टी तिरछी नहीं रखना है तो आप यहाँ पर इतना भी रख सकते हैं, ठीक है। और इतना रखकर भी ऐसे आप निशान लगा करके कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। अगर किसी को यहाँ पर राउंड ज़्यादा नहीं चाहिए तब, लेकिन अभी आप यहाँ तक पूरा समझ गए होंगे। अभी मैं क्या करूँगा, ये एक डॉट, दो डॉट, तीन डॉट और इनको सबको माइनस करूँगा और ये जो नीचे वाला डॉट है ना इसको बड़ा करूँगा। उससे पहले आपको बता दूँ, यहाँ पर हमको कटोरी का दूसरा भी निशान लगाना है, वो भी लगा लेंगे। लेकिन कैसे लगाएंगे, चलिए पहले डॉट को माइनस करते हैं। यहाँ से अब डीप गला है हमारा, तो शोल्डर कैसे माइनस होगा, पहले ये डॉट होने के लिए हम कटिंग कर लेंगे यहाँ पर से। पहले मैं इस डॉट को कट कर दूंगा सेंटर से। ये कट हो गया दोस्तों। अभी हम इसको माइनस करेंगे और शोल्डर कम करेंगे पहले। ये हो गया क्लियर। अभी हमको इसको खोलना ही नहीं है तो इसको ऐसे ही रहने देंगे हम। तो आपके पास अगर ऐसी स्केल है तो इसको क्या करना है, ये यहाँ पर ऐसा कोना मिला देना है बरोबर से। ये देखिए ये और ये कोना मिल गया। अब हमको कुछ नहीं करना है, हमको जैसे ये जा रहा है वैसे निशान लगा लेना है, ठीक है। क्लियर है दोस्तों? आपको क्लियर समझ में आएगा तो बताना, और नहीं समझ में आएगा तो लिख करके बताना। अभी मैं इसको कट कर दूंगा यहाँ से। अभी ये मेरी सिलाई मार्जिन यहाँ आ गई है तिरछी होकर के। अब हमको कौन सा डॉट माइनस करना है, ये वाला। अभी जैसे मैंने बताया था ना, ये यहाँ से लेना है, इस मार्क को मिलाना है और इसी मार्क को फॉलो करते जाना है, तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका निशान आ जाएगा। जैसे एक इंच यहाँ अपर चेस्ट कम किया तो यहाँ से ऑटोमेटिक नीचे आ जाएगा, ज़्यादा टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। और यहाँ से क्या करेंगे आप, पॉइंट सेवन फाइव पर निशान लगाएंगे ऐसे यहाँ से यहाँ तक, और इस निशान को देखिए, इसको ऐसे फॉलो करना है आपको, थोड़ा ऊपर करके यहाँ तक, ठीक है। अभी अपना जो armhole की गुलाई मिलेगी ना, यहाँ आकर मिल जाएगी।
अभी मैंने ऐसे रख लिया मेरे तरफ, आप भी ऐसे ही रख लेना। और इसको देखिए यहाँ से ऐसे मिलाएंगे तो यहाँ पर ये गुलाई मिल जाएगी। ये देखिए बिल्कुल यहाँ से ऐसे ही आ जाएगा। ये जो बीच का है ना, इसको हटा दीजिए। अभी इसको कट कर लेता हूँ पहले मैं। देख लीजिए ये हो गया हमारा। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, एक छटका लगा देना है जहाँ से हमारी सिलाई रहेगी ऐसे। ये क्लियर हो गया। यहाँ पर का डॉट माइनस करा, यहाँ का डॉट माइनस करा, ये डॉट ऑटोमेटिक चौड़ाई बढ़ रही है, इसको कोई टेंशन नहीं लेना है, आपको आगे देखना है। अब ये वाला डॉट हमको माइनस करना है। देखिए जो नए लोग हैं ना सीखने वाले, उनके लिए कितनी बढ़िया सुविधा है। यहाँ पर अपर चेस्ट भी कम हो गया, हमारा मेन चेस्ट जितना था उतना रह गया। यहाँ पर डॉट कितना चौड़ा रखना है ऑटोमेटिक आ गया। अभी देखिए कई लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि सर यहाँ पर डॉट कितने इंच का देंगे, कितने इंच का रखना है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है, अगर यहाँ पर 32 कमर रहेगी तो यहाँ आ रहा है, अगर इसकी कमर 34 रहेगी तो कहाँ आएगा, यहाँ से डॉट आएगा इतना, तो डॉट ऑटोमेटिक आ जाएगा आपका। आपको ऐसे ही कटिंग करना है। अभी देखिए हमारा कमर का वन फोर मान लेते हैं आठ, तो हमको ये वाली गुलाई कितनी चाहिए, ये चाहिए साढ़े आठ। अभी यहाँ रखेंगे ऐसे और यहाँ लगाएंगे कितना आया साढ़े पाँच, यहाँ रखेंगे और यहाँ लगाएंगे तो कितना आएगा साढ़े आठ। जो भी हमारी कमर आती है ना उसका वन फोर वन फोर से आधा इंच कम से कम प्लस होना चाहिए। ये लोअर चेस्ट के यहाँ पर का हमेशा मेजरमेंट रहता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए शोल्डर की चौड़ाई कितनी रखना है, हमको रखना है सवा दो इंच यहाँ पर, तो हम इसको कितना रखेंगे, एक इंच बढ़ा करके, क्योंकि हम आधा इंच यहाँ दबाव देंगे और आधा इंच यहाँ दबाव देंगे, ठीक है। तो हमारा कहाँ आ जाएगा, इस जगह पर, ठीक है। ये हो गया हमारा गले का निशान। यहाँ पर कितना आया, ढाई इंच में एक पॉइंट कम। यहाँ पर अगर आपको गला चौड़ा पहनना है तो यहाँ पर पौने तीन इंच रख लीजिए, इस मार्क को यहाँ मिला दीजिए ऐसे। और यहाँ से देखिए गले की लेंथ हमको साढ़े छः चाहिए तो सात पर निशान लगाना है और इस निशान को हमको सीधे कर लेना है। ये कर लिया दोस्तों हमने। अब यहाँ से क्या करना है, गले की गोलाई मिला देना है, ठीक है। जहां गले की गोलाई खत्म होगी यहीं से मेरी कटोरी कटिंग होगी। हमेशा इस बात का ध्यान रखेंगे, यहाँ से जहां पर भी गला जाएगा वहां पर रख लेना है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर देखना है ये कितना है, पौने चार, यहाँ रखना है, ये कितना आया अपना पौने चार इंच, ठीक है। तो दोस्तों अभी क्या करना है, यहाँ पर ये पौने चार इंच आया है, अभी यहाँ देखेंगे ये कितने इंच है हमारा, तीन इंच। यहाँ रखेंगे अपन, यहाँ पर कितना आएगा, तीन इंच। देखिए क्लियर है, यहाँ पर भी तीन इंच रख लिया हमने जितना यहाँ था। इसको ऐसे निशान लगा लेंगे हम बरोबर से। ये देखिए ये हमारा मार्क आ गया यहाँ पर। अब आपको यहाँ पर कटोरी की गुलाई देना है, तो कैसे देंगे हम, यहाँ रखेंगे ऐसे सीधा और यहाँ मिला देंगे। ठीक, ये देखिए दोस्तों ये कटोरी की गुलाई ऑटोमेटिक आ गई। अभी दोस्तों आपको क्या करना है, एक माइनस डॉट और लगाना है जो katori blouse के लिए ज़रूरी हो गया है और उसको हमेशा लगाते रहना है। यहाँ पर रखेंगे ऐसे, ये देखिए इस प्रकार से यहाँ मैंने मार्क लगाया इस सेंटर से यहाँ तक। इसको पॉइंट फाइव, एक पॉइंट इधर एक पॉइंट इधर, यानी पाव इंच देना है और इसको यहाँ पर मिला देना है ऐसे ऐसे, और यहाँ से देखिए ऐसे मिला लेना है। और देखिए ये आपका बिल्कुल बरोबर आ जाएगा यहाँ पर ये डॉट को माइनस करने के बाद। और देखिए दोस्तों ये कोई नया काम नहीं है, पहले भी तीन साल पहले भी इस डॉट को हम माइनस करते थे, लेकिन उसका तरीका अलग रहता था। आपको डायरेक्ट पराग बुटीक चैनल पर जो हमारा वीडियो आने वाला है ना, वहाँ पर जो Direct Kapde पर cutting होती है तो ये डॉट कैसे वहाँ माइनस होता है मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए अब इसको हम रख देते हैं यहाँ से कट करके। ये देखिए दोस्तों, तो यहाँ तक cutting आपको समझ में आ गई। अभी पहले इसका बैक कटिंग होगा, बैक कटिंग होने के बाद यहाँ की लेंथ मेजरमेंट होगी और वहाँ से कितना कम करना है आपको पता चल जाएगा, क्योंकि डेढ़ इंच मैंने एक्स्ट्रा बढ़ा के रखा है। देखिए दोस्तों बैक कटिंग कर रहे हैं तो बैक कटिंग में आधा इंच नीचे एक्स्ट्रा छोड़ दीजिए, यहाँ से रखिए, पंद्रह इंच पर निशान लगाइए। जैसा शोल्डर स्लोप हमने दिया था सवा इंच का, वैसे ही शोल्डर स्लोप यहाँ दे देना है। यहाँ पर हमारा कितना आया है, यहाँ पर साढ़े पंद्रह है नीचे, तो यहाँ पर भी साढ़े पंद्रह पर मार्क, एक मार्क साढ़े पंद्रह पर यहाँ पर। इसी तरह से इस मार्क को मिला देंगे यहाँ पर, ऐसे ही यहाँ पर मिलाएंगे हम। अभी पौने तीन इंच हमने यहाँ पर गले की चौड़ाई रखी थी तो रख लेंगे। चौदह इंच शोल्डर था तो सात इंच और आधा इंच यहाँ पर सिलाई मार्जिन। ये हो गया क्लियर। अभी जब बैक कटिंग करेंगे, यहाँ फार्मूला बता, यहाँ पे से लगा।
अभी जब आप बैक की कटिंग करेंगे तो आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर ऐसे रखना है, यहाँ पर निशान ऊपर ले जाना है ऐसे, और यहाँ से क्या करना है, आधा इंच ऊपर चढ़ा देना है। बैक कटिंग में हमेशा ध्यान रखना, यहाँ से आधा इंच ऊपर चढ़ा देना, नहीं तो बैक की लंबाई आपकी कम हो जाएगी। ठीक है, ये हो गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जैसे 10.25 रखा था हमने फ्रंट के लिए, तो ऐसे ही रख लेना है। आधा इंच यहाँ से माइनस करना है, यहाँ से यहाँ कितना आया, ढाई इंच एक पॉइंट, यहाँ से ऐसे रखेंगे ढाई इंच एक पॉइंट। हमारा armhole कितना है, सत्रह इंच, तो यहाँ पर साढ़े आठ पर निशान लगाएंगे और आधा इंच बढ़ाकर निशान लगाएंगे, तो कितना हो जाएगा, नौ इंच पर। ठीक है दोस्तों, इस निशान को हम यहाँ भी ले जाएंगे ऐसे और नौ इंच पर मार्क लगा देंगे। अभी ये जो नीचे उतारा ना आधा इंच, इसको उतारना कंपलसरी है, ध्यान रखना। चौंतीस से बयालीस तक आधा इंच उतार दीजिएगा। ठीक है, अब आपको ध्यान देना है हमारा बैक कितना था फ्रंट में, आपने को देखा, देखिए हमारा बैक कितना है 9.25, क्योंकि 10.25 हमने क्या रखा फ्रंट, तो 9.25 का बैक है। यहाँ ऐसे रखेंगे हम 9.25, ये क्लियर हो गया। अभी यहाँ से क्या करना है आपको, ऐसे ले जाना है, यहाँ पर कितना है साढ़े सात, यहाँ पर रखना है साढ़े सात पर मार्क, और यहाँ से आपको क्या करना है पॉइंट सेवन फाइव अंदर रख लेना है बस। और यहाँ से मिलाइए, ये ऊपर वाला निशान है, इसको यहाँ से ये मिल गया। अभी आपको इसका armhole का शेप दे देना है, लगभग आधा इंच छोड़ देना है, यहाँ पर मिला लेना है ऐसे कर कर, और जहाँ हमारे armhole का शेप बनेगा वहाँ मिला लेना है। अब देखेंगे इसको सत्रह इंच armhole है या नहीं है, यहाँ रखेंगे ऐसे, तो ये देखिए बिल्कुल सत्रह इंच का armhole आपका फिक्स आ जाएगा। इस तरीके से कटिंग कर लेना, कभी भी आपके शोल्डर में इस तरीके से कटिंग कर लेना, कभी भी आपके armhole में झोल नहीं आने वाला। बस डाले से Instagram पे बड़ा बड़ा। ये देखिए यहाँ पर डेढ़ इंच की मार्जिन और मार्जिन मिला करके यहाँ कितना हो जाएगा हमारे पास, ग्यारह इंच में एक पॉइंट कम, ये दो इंच का हमारा शोल्डर माइनस होगा। इसको हम ऐसे निशान थोड़ा लगा लेते हैं ऐसे कर कर। से हमारी कमर कितनी है, हम कमर मान लेते हैं आठ इंच, ऐसे मार्क लगाएंगे। यहाँ से इस मार्क को इससे मिला देंगे, ये हमारा कमर का निशान है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको आधे पे निशान लगाना है चार इंच पर, तो पौने चार पर निशान लगा लेता हूँ साइड से मैं ऐसे। पाव इंच उधर धका दिया मैंने, इधर गले तरफ नहीं रखा। अभी ये निशान और ये निशान को यहाँ लगाएंगे, लगभग ये डॉट साढ़े चार इंच का रख लीजिए ऐसे निशान लगाकर। अब इसको कट कर लीजिए।
ये जो डेढ़ इंच का निशान है इसको यहाँ भी फॉलो करना है। तो यहाँ रखूँगा मैं ऐसे डेढ़ इंच की मार्जिन मेरी इस जगह पर, और यहाँ का निशान मैं यहाँ मिला दूंगा। ठीक है, बाकी का जो भी है इसको कट कर दूंगा। अब हमारे पास मेन निशान ये वाला है। अब हमको क्या करना है, यहाँ से इसको कट कर लेना है ऐसे। अभी यहाँ से भी इसको कट कर लेना है ऐसे। अब ये दोनों कट हो गए तो मैं Direct आपको ऐसे ही जोड़ के दिखा देता हूँ। यहाँ पर ग्लो लगाइए, ये ग्लो लग गया और इस भाग को यहाँ रखिए ऐसे बरोबर से मिला करके, और जहाँ पर भी ये हमारा निशान है ना इससे मिला देना है। ऐसे ले जाइए और यहाँ पर, ठीक है, ऐसे मिला करके इसको चिपका दीजिए। अब ये हमारा यहाँ से कट हो जाएगा। रखेंगे 10 इंच गला है तो साढ़े दस पर मार्क, एक मार्क ऐसे सीधा लगाएंगे, यहाँ से ऐसे निशान लगाएंगे और ये मार्क को यहाँ मिला देंगे। तो ये गोलाई वाला, यहाँ पर आपको मालूम है ना हमको बहुत सारी डिजाइन बनाना है, तो डिजाइन बनाना है तो हमको बैक कैसे कटिंग करना पड़ेगा, ऐसे गले को नहीं कट करना है, हमको यहाँ से ऐसे कट कर लेना है। ठीक है, तो दोस्तों क्लियर समझ में आ गया आपको, ये डिजाइन वाले गले के लिए हम ऐसे कट करके रखते हैं। अभी देखिए दोस्तों मैं क्या करूंगा, यहां से इसको कट कर दूंगा बरोबर ऐसे, और यहां से भी देखेंगे ऐसे। ठीक है, अभी देखिए दोस्तों blouse की लंबाई कितनी थी आपको मालूम है, चौदह इंच blouse की लंबाई थी, एक इंच मार्जिन बढ़ाई तो कितना आया पंद्रह। यहाँ पर रखेंगे ऐसे और यहाँ पर तो देखिए कितना आया है पंद्रह इंच। अगर ये आधा इंच नहीं बढ़ाते तो लंबाई कितनी होती, साढ़े चौदह इंच। ठीक है, तो आपको पंद्रह इंच बरोबर लंबाई चाहिए, जैसे मैंने बता रहा हूँ ऐसे ही कटिंग करना है। अभी ये हमारा बैक कटिंग हो गया है। अभी ये जो फ्रंट है इसकी कटिंग के लिए हमको क्या चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ रखना है ऐसे। ये देखिए ये रखा मैंने, अब भैया इधर ला बनाना फटाक से Instagram के लिए।
अरे भैया कितना बनाओ, रुक जाओ मैं थोड़ी देर।
दस बनाना।
हाँ रुक जा।
ये देखिए यहाँ रखा, इसको यहाँ मिलाऊंगा मैं ऐसे बरोबर से, कोई चीज़ का ध्यान नहीं रखना है आपको, यहाँ से यहाँ मिलाना है, जो भी आपका मार्क आएगा यहाँ पर लगा लेना है। ठीक है, और इस मार्क को फॉलो करना है हमको।
ये देखिए, इस मार्जिन को मैंने इसलिए कट किया है क्योंकि आपको जो तरीका बताना है ना, वो रेगुलर एक जैसा बताना है, ठीक है। क्योंकि कई बार यहाँ पर डॉट डेढ़ इंच का लगेगा, कई बार यहाँ पर डॉट और बड़ा लगेगा, तो डॉट बढ़ेगा फिर अपनी टेक्निक बदली हो जाएंगी। तो टेक्निक बदली ना हो उसके लिए मैं आपको एक लाइन से काम सिखा रहा हूँ। अभी ये जो हमारे क्रॉस पट्टी की चौड़ाई है ये पूरी बराबर आ गई है, आपको कोई भी टेंशन नहीं रखना है, इस प्रकार से कटिंग कर लेना है। अभी मैं इसको कट कर लूँगा यहाँ से। ये देखिए मैंने इसको कट मार दिया। अब मैं क्या करूँगा, ऐसे ही इधर भी कट लगा दूंगा। देखिए अभी देखिए आपको ध्यान रखना है, जब भी हम ऐसा सीधा ही कट कर लेते हैं ना, तो फिर भी एक पॉइंट रहता है कि शोल्डर थोड़ा सा उतर सकता है, हुक की पट्टी थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, यहाँ पर ढीली हो जाती है, क्योंकि ये सब उरेब रहता है। तो हमको क्या करना है, जब भी आप कटिंग करेंगे ना ऐसी, तो यहाँ रखेंगे ऐसे कर कर, या तो आप इसको आधा इंच कम कर लीजिए यहाँ से आधा इंच, या फिर इसको आधा इंच कम कर लीजिए, ठीक है। ये दोनों में से एक चीज़ को आधा इंच कम कर लेना है। हमको इसकी गुलाई ज़्यादा दिख रही तो हम इसको कम कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए कैसे कम करना है। ये मैंने कम कर दिया। अभी देखिए ये हो जाएगा थोड़ा सा ऐसा, ठीक है। जब आप पहनेंगे ना blouse को तो आपका शोल्डर बाहर तरफ कभी भी जाने वाला नहीं है, ठीक है। इसका ध्यान रखना, ऐसे कटिंग कर लेना, क्योंकि मैंने देखा है कई लोग को पाइपिंग खींचते नहीं आती है, कई लोगों को बहुत प्रॉब्लम आती है कि हमारा गला उतर ही रहा है सर, ठीक है। तो ये टेक्निक इसीलिए बताया मैंने। <clears throat> यहाँ से हम कटोरी कट करेंगे। ये दोस्तों ये क्लियर आपको समझ में आ गया। ये यहाँ पर कपड़ा है हमारे पास और ये एक मीटर कपड़ा है। ये अनफोल्ड हमारे तरफ है, यानी कि बंद वाला भाग, और ये जो खुला वाला भाग है ये बाहर है। इसी प्रकार से आपको भी कपड़ा बिछाना है। सबसे पहले अब हमको बैग उठाना है, यहाँ पर ऐसे रखना है और देखिए बैग में कहीं भी हमको एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं देना है।
ये हो गया हमारा बैक का निशान कंप्लीट। इसको हटा दीजिए। अभी हम यहाँ रखेंगे। ये हमारा साइड पार्ट है कटोरी का। अभी देखिए यहाँ पर दो जगह हमको मार्जिन देना होती है। जब भी आप इस प्रकार से कटिंग करेंगे तो यहाँ पर मार्जिन देंगे इस जगह पर, और एक जगह यहाँ पर मार्जिन देंगे। याद रखना है आपको मार्जिन एक्स्ट्रा यहाँ पर देना है। तो मैंने एम लिख दिया है मार्जिन के लिए, यहाँ रखूँगा ऐसे कर कर मैं, और इस पर निशान लगाऊंगा। दोस्तों अगर आप यहाँ पर डेढ़ इंच की जगह दो इंच की मार्जिन रखना चाहते हैं तो ऑटोमेटिक यहाँ मार्जिन बढ़ाइए, यहाँ बढ़ाइए और क्रॉस पट्टी में बढ़ाइए तो दो इंच की हो जाएगी। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पर ऐसे आपको सिलाई मार्जिन एक्स्ट्रा बढ़ा लेना है, यहाँ पर भी। तो ध्यान रखना है किस किस को अगर समझ में नहीं आ रही तो ये देख लीजिए, ये हमारी सिलाई मार्जिन है। ठीक है दोस्तों, बचा क्या है, कटोरी और क्रॉस पट्टी। और ये निशान लगाया हमने ऊपर तक, इस तरफ भी निशान लगाएंगे हम ऊपर तक, और ये जो निशान है इसको क्लियर लगा लेंगे। यहाँ पे भी हल्का सा कट है, उसको मैंने सीधा मिला दिया है, मतलब रेगुलर गुलाई में। और यहाँ से देखिए आधा इंच का हमारा सिलाई मार्जिन देना है। ये रखेंगे अभी यहाँ पर ऐसे रखा मैंने, ये देखिए ऐसे कर कर यहाँ पर नीचे मार्जिन देना है मुझे, तो यहाँ पर थोड़ा नीचे रखेंगे, ऐसे रख लेंगे। और देखिए दोस्तों ये खड़ा कपड़ा है, ये आड़ा कपड़ा है, हमको कैसा रखना है, ये से उरेब में कटोरी को। तो मैंने यहाँ कैसे रखा है, उरेब के अंदर, क्योंकि मैं अगर खड़े कपड़े में रखूँगा तो मेरी कटोरी ऐसी रहेगी, अगर मैं आड़े कपड़े में रखूँगा तो मेरी कटोरी ऐसी रहेगी, लेकिन जब मैं इसको उरेब कपड़े में रखूँगा तो मेरी कटोरी ऐसी रहेगी। ठीक है, यानी अगर फुल उरेब चाहिए तो इस निशान को और इस निशान को मिला लीजिए और सीधे कपड़े पर रख दीजिए, जैसे कि मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पर और यहाँ पर। ठीक है, ये सीधा हो गया। सीधे कपड़े पर यहाँ मिला दीजिए तो कटोरी ऑटोमेटिक उरेब हो जाएगी। चलिए इसको निशान लगाते हैं पहले। ये लगाया मैंने, ये हो गया। अभी यहाँ पर सिलाई मार्जिन हमारे पास ऐड है तो यहाँ पर देना नहीं है। यहाँ पर भी गले में सिलाई मार्जिन ऐड है तो यहाँ भी देना नहीं है। इस तरफ हमको सिलाई मार्जिन देना है, यहाँ पर आधा इंच की, तो ये मैंने सिलाई मार्जिन यहाँ पर ऐड कर दी है। अभी देखिए ये निशान को नीचे उतार दीजिए, इसको भी नीचे उतार दीजिए। यहाँ पर आधा इंच सिलाई मार्जिन आपको देना है, ऐसे कर कर, ठीक है। तो दोस्तों क्लियर समझ गया आपको, यहाँ पर हमको डॉट दे देना है। दोस्तों मैंने अब पूरी ड्राइंग लगा ली है, इस पेपर पैटर्न की मदद से मैंने पूरी कटिंग आपको दिखा दी है। और ऐसे ही पेपर पैटर्न हमारे पास भी है तैयार। अगर आप, अगर किसी को भी हमारे ये पेपर पैटर्न चाहिए तो आप ले सकते हैं। इसी प्रकार की इसमें कटिंग है। और देखिए ये जो पेपर पैटर्न है ना, ये बाकायदा दोनों तरफ से लेमिनेशन है, काट शीट पर है, ये कागज़ का कचरा नहीं है, है ना। तो ये जो पेपर पैटर्न रहते हैं ना, सालों साल आपको काम में आते हैं। तो इस तरीके के पेपर पैटर्न भी आप मंगा सकते हैं, और नहीं मंगा सकते तो आप मेरे वीडियो पूरे फॉलो कर लीजिए, आपको ऐसे पेपर पैटर्न आप खुद बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।